क्या एक भी वादे पूरे हुए?
और राम मंदिर तो बन गया ना।
राम मंदिर ये मुद्दा बहकाते हैं। राम मंदिर का ताला किसने खुलवाया था? आपको पता होना चाहिए। राजीव गांधी जी ने तो ताला खुलवाया था। चौदह से एक वायरस इन्होंने जो फैलाया था, मोतियाबिंद नामक वायरस, उसका टीका ढूंढ लिया गया है। अपना राहुल कहता है, हमारे पुरखों ने हिंदुस्तान बनाया है, हम हिंदुस्तान बचाएँगे, हम संविधान बचाएँगे। और आज हम बहक गए हैं इन धर्मोन्मादियों के चक्कर में, जुमलेबाजों के चक्कर में।
आप भारत जोड़ो यात्रा का आज 115वां दिन है। इवनिंग लैग शुरू हो चुका है भारत यात्रा का। राहुल गांधी जी लीड कर रहे हैं। भारत यात्रा शुरू होने से आगे भारत यात्री निकल रहे हैं। सत्यदेव माझी का हमने थोड़ी देर पहले इंटरव्यू लिया था, वो भी आपने देखा होगा। अब <clears throat> एक और भारतीय यात्री हमें मिले हैं, इनसे आपका मैं परिचय कराना चाहूँगा। इनका नाम है संजीव कुमार सिंह और बिहार के ये रहने वाले हैं। एक अलग ही अपनी ड्रेसअप करके ये चले हुए हैं। मैंने बताया था कि कई भारतीय यात्री ऐसे हैं, उनका जज्बा ऐसा है कि उनसे तो मुलाकात करना ही बनता है। इनको भी मैं दो तीन दिन से नोटिस कर रहा हूँ और आज मुझे ये मिल गए हैं, जिनको पकड़ लिया है, आगे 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 चल रहे थे। तो इस फ्लाईओवर पे इनके ऊपर जानेंगे। सबसे पहले तो आप ये बताइए, आपका परिचय तो मैंने दे दिया, संजीव कुमार सिंह आपका नाम है, बिहार के रहने वाले हैं। कितने दिन हो गए आप भारतीय यात्रा में लगातार बने हुए हैं?
आज मेरा ये दूसरा महीना चल रहा है। आज मेरा चालीसवां दिन है भारत यात्रा में, राहुल जी के साथ यात्रा कर रहा हूँ और मैं आगे कश्मीर तक यात्रा करूँगा। आपके चैनल से, माध्यम से मैं देश की जनता को नमस्कार, नया साल की शुभकामनाएँ और ये संदेश देना चाहता हूँ कि वो भारत यात्रा के साथ जुड़ें और राहुल जी के साथ जुड़ें, साथ जुड़ें, काम करेंगे, फिर से मजबूत भारत का निर्माण करेंगे। इस यात्रा का संदेश है। और जो नफरत और झूठ की दीवार सत्ताधारी दल ने खड़ी की थी चौदह से, वो अब ढहने के कगार पर है, वो अब दरक चुका है। समय का इंतजार है, समय आने पर वो दीवार ढह जाएगी। चौदह से एक वायरस इन्होंने जो फैलाया था, मोतियाबिंद नामक वायरस, उसका टीका ढूंढ लिया गया है और उसका टीका मिल गया है और वो अब टीकाकरण उसका हो रहा है। अभी हम उत्तर से दक्षिण टीकाकरण कर रहे हैं और फिर पूरब से पश्चिम करेंगे, जो कि 2024 तक पूर्ण मोतिया मोतियाबिंद का इलाज इस देश में कर दिया जाएगा और फिर से एक मजबूत भारत का निर्माण किया जाएगा। इसलिए मेरा कहना है, साथ जुड़ें, राहुल जी के साथ जुड़ें, काम करेंगे, फिर से मजबूत भारत का निर्माण करेंगे।
आप देख सकते हैं इवनिंग लैग शुरू हुआ है भारत जोड़ो यात्रा का। दिग्विजय सिंह जी को देख सकते हैं आप, जयराम रमेश जी को देख सकते हैं और राहुल गांधी के आगे आगे ये पूरी यात्रा चलती हुई।
राहुल गांधी मेन जो सिक्योरिटी है उसके अंदर चल रहे हैं और अभी जब हम इंटरव्यू ले रहे थे संजीव कुमार सिंह जी का, तो इसी बीच ये इनका नेतृत्व में दिग्विजय सिंह जी के नेतृत्व में, जयराम रमेश जी के नेतृत्व में ये काफिला निकला है। इसके कुछ पीछे ही राहुल गांधी का काफिला भी आ रहा है। तो संजीव जी, आप मुझे ये बताइए, ये क्या लिख रखा है? अपनी इस तख्ती को अपने गले में डालकर चल रहे हैं, मैं लगातार देख रहा हूँ आपको।
ये हमारे हमारा हमारे देश का सबसे बड़ा दुश्मन धर्मवाद है। सभी धर्मवादी, सभी धर्मों के धर्म उन्मादी मनमाने तरीके से अलग राष्ट्र की कल्पना करते हैं और अलग राष्ट्र बनाना चाहते हैं। कोई कहता है हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, कोई कहता है गजवाए हिंद बनाएंगे, कोई कहता है खालिस्तान बनाएंगे। अपना राहुल कहता है हमारे पुरखों ने हिंदुस्तान बनाया है, हम हिंदुस्तान बचाएंगे, हम संविधान बचाएंगे। इसी संदेश के साथ हम भारत जोड़ो यात्रा में चल रहे हैं। और आपने देखा होगा, भारत हमारे तीन महान विभूतियों की शहादत हो गई, महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी। तीनों महान विभूतियों की शहादत में इन धर्म उन्मादियों का हाथ है। धर्म उन्माद, धर्मवाद एक ऐसा जहर है, एक शिक्षित प्रशिक्षित व्यक्ति को भी अगर उसके दिमाग में डाल दिया जाए, अगर वो बहक गया तो उसको चलते फिरते मानव बन बन जाता है। आप देखे होंगे इंदिरा गांधी को किसने मारा, उनके बॉडीगार्ड ने ही मार दिया। उसको ऐसा धर्म उन्मादियों ने दिमाग में जहर बोया कि वो अपने प्रधानमंत्री को ही उड़ा दिया। तो सबसे बड़ा देश का खतरा धर्मवाद है। जिस समय हमारा देश टूटा उस समय हमारे देश की दूसरी बहुसंख्यक आबादी मात्र तीन करोड़ थी, तो दो देश बन गए। आज हमारे देश की दूसरी बहुसंख्यक आबादी 20 करोड़ से ज़्यादा है। अगर हम इसी तरह दूसरे धर्मों से बैर नफरत फैलाते रहे तो हमारे आने वाले समय में हमारे अखंडता को खतरा है। और हम कहना चाहते हैं, हमारे पूर्वज किसके साथ थे? आप देखते थे हमारे पुरखे, हमारे बाप दादा किसके साथ? कांग्रेस के साथ थे। और आज हम बहक गए हैं इन धर्मोन्मादियों के चक्कर में, जुमलेबाजों के चक्कर में। इन जुमलेबाजों ने झूठे सपने दिखाया और उस सपने में आकर हमने इनको गद्दी सौंपा और आज वो हमको महंगाई, बेरोजगारी, अशिक्षा, भ्रष्टाचार जैसे दंश से देश करा रहा है और ये हमें धर्म उन्माद में बहकाना चाहते हैं। इसीलिए हमें कहना है, साथ जुड़ें, काम करेंगे, फिर से मजबूत भारत का निर्माण करेंगे।
अच्छा, ये तख्ती पर जो आपने ये संदेश जो लिखा है, तख्ती पर यही लिखा हुआ है।
जय हिंद, जय भारत।
आ, मैं मेरे कैमरामैन से गुजारिश करूंगा एक बार ये दिखा भी दें। भारत जोड़ो यात्रा रेड कलर में सबसे ऊपर लिखा हुआ है। भारत का सबसे बड़ा खतरा धर्मवाद है। सभी धर्मवादी धार्मिक उन्माद फैलाकर मनमाने तरीके से अलग अलग राष्ट्र की कल्पना करते हैं, जिसके कारण फिर से भारत की अखंडता को खतरा है।
कोई कहता है हिंदू राष्ट्र बनाएँगे, कोई कहता है गजबाए हिंद बनाएँगे, कोई कहता है खालिस्तान बनाएँगे। अपना राहुल कहता है हमारे पुरखों ने हिंदुस्तान बनाया है, हम हिंदुस्तान बचाएँगे। धर्मवाद ही आतंकवाद है, धर्मवादी ही आतंकवादी है। भारत के तीन महान विभूतियों की धर्मवादी आतंकवादियों ने हत्या करी, महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी। हमें इन महान विभूतियों की शहादतों पर गर्व है। हम अपने प्राण देश के नाम न्यौछावर कर देंगे, पर देश नहीं टूटने देंगे, पर देश नहीं बिकने देंगे। जब तक इस भारत भूमि पर एक भी कांग्रेसी जिंदा है, हम अपने लहू से भारत माता को सोचते रहेंगे, चाहे हमें जेलों में डाला जाए, चाहे हमारी हत्या करा दी जाए। हमारे हिम्मत हौसले की कोई तोड़ नहीं सकता। हम इस Bharatjodoyatra से हर भारतवासी का साथ चाहते हैं। महँगाई, बेरोजगारी, निजीकरण, गब्बर सिंह टैक्स, नफरत, हिंसा, दुष्कर्म से देश को आज़ाद कराना चाहते हैं। हम इस भारत जोड़ो यात्रा समागम के जरिए आपका साथ चाहते हैं। हम अपने पुरखों की तरह हर भारतवासी की एकता चाहते हैं। भारत माता की अखंडता बरकरार रखना चाहते हैं। लौटें अपने जड़ों की ओर, बांधें अपने पुरखों की डोर, फिर से चलें कांग्रेस की ओर। संजीव कुमार सिंह, बिहार से। आखिरी सवाल आपसे, आप इस देश से नफरत खत्म करने के लिए जो राहुल गांधी जी संदेश दे रहे हैं, उसी तरह से आप पूरी तरह से इस देश को जोड़ने के लिए लगे हुए हैं अपने डिवोशन से, अपने सहयोग से। पर भारतीय जनता पार्टी धार्मिक उन्माद फैला रही है, सर्वविदित है, पर वो सत्ता में आ रही है, तो क्या आगे आने वाले समय में नफरत फैलाकर ही दिल्ली की सत्ता का रास्ता चुनना, उस गद्दी पर बैठना सबसे आसान तरीका हो गया है?
हमने कहा था आपको, मोदियाबिंद नाम का वायरस फैलाया गया और ये धर्मवाद पर हमारा देश इनको बट नहीं दिया। इन्होंने 2014 में वादे किए थे, दो करोड़ नौकरी दूँगा, पंद्रह लाख खाते में दूँगा, तीस रुपये लीटर डीजल पेट्रोल दूँगा, सौ स्मार्ट सिटियां बनाऊंगा। क्या एक भी वादे पूरे हुए?
और राम मंदिर तो बन गया ना।
ना, राम मंदिर ये मुद्दा नहीं, बहकाते हैं। राम मंदिर का ताला किसने खुलवाया था, आपको पता होना चाहिए। राजीव गांधी जी ने तो ताला खुलवाया था। हम राम मंदिर के विरोधी थोड़े हैं, हम भी राम के उपासक हैं। आपको कहते हैं राम जी कौन थे? राम जी और आर जी, समझ रहे हैं? राम जी और आर जी में समानता है। सतयुग में राम जी थे, कलयुग में आर जी हैं। आर जी का मतलब भी राम जी होता है। तो आर जी और राम जी में बहुत समानता है। राम जी ने सतयुग में अयोध्या से लंका तक चल के तीन हजार किलोमीटर रावण का संहार किया था, और हमारे आर जी इस कलयुग में कन्याकुमारी से कश्मीर तक चलकर कलयुग के रावण का संहार करेंगे। समय आने बस इस देश की जनता का, जैसे उस समय बांदरी सेना जुड़ी थी राम जी के साथ, जामवंत विभीषण जैसे सत्यवादी लोग जुड़े थे, उसी तरह जरूरत है भारत जोड़ो यात्रा के साथ देश की जनता इनका साथ दें। ये जरूर महँगाई, बेरोजगारी, भ्रष्टाचार रूपी राक्षस का आने वाले समय में संघर्ष करेंगे। जय हिंद, जय कांग्रेस, जय आरजी।
तो आपका कहना है कि जुमलों और धार्मिक उन्माद को देश की जनता अब एक तरफ रखकर विकल्प की तरफ जा रही है।
एकदम जाना जरूरी है। आप आप राहुल गांधी को, आरजी को इस 3500 किलोमीटर की यात्रा करने की क्या जरूरत थी? अगर इन्हें प्रधानमंत्री बनने की लालसा होती तो ये 2004 में प्रधानमंत्री बन सकते थे, 2009 में बन सकते थे। प्रधानमंत्री इनका लालसा नहीं है। आप नोट करने लीजिए, मैं एक भविष्यवाणी करना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से। आने वाले समय में राहुल गांधी जिस तपस्या पर चल पड़े हैं, ये बहुत ऊपर उठ चुके हैं। प्रधानमंत्री की कुर्सी भी ये ठुकरा देंगे, जिस तरह सोनिया जी ने ठुकराई है। देश का कोई विद्वान माई का लाल उस कुर्सी पे बैठेगा। इस बाईस को आप गांठ बांध के चलिए।
संजीव कुमार सिंह जी को सुन रहे थे आप, और इवनिंग लाइक जो Bharatjodoyatra का शुरू हो चुका, कुछ ही देर में राहुल गांधी भी यहाँ पे आने वाले हैं। इनका जज्बा जो देखने से बनता था, सुनने के बाद उससे कई गुना जज्बा इनके अंदर हमने देखा है। पूरा इंटरव्यू आपने भी सुना होगा और इनके जज्बे को हम दिल से सैल्यूट करते हैं। राहुल गांधी की पद यात्रा में सबसे आगे चल रहे हैं, कश्मीर तक जाएंगे, बिहार से चले थे। ऐसे ही देश के नागरिकों की हमें ज़रूरत है। इस देश की रीढ़ में जो दीमक लगे हुए है, उस दीमक को निकाल कर फेंकना है, इस देश के लोकतंत्र को बचाना है। जय हिंद, नमस्कार।